तो जैसे कि आप लोगों को पता है आज आपका टैस्ट है किसका साइकलोजी के यूनिट सेकंड का व्यक्तित्व का पर्सनेलेटी का टैस्ट है आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि आप लोग तयारी करके आईएगा तो देखेंगे लास्ट में कितनों ने सही आंसर दिये हैं इसके अलवा लास्ट वीडियो में जब हमने टैस्ट लिया था जब मैंने आपको बताया था कि वो बच्चे जो की बहुत अच्छे से इस टैस्ट को देंगे और जिसमें हमने 50 कुशन जो है वो डिसकस किये थे तो इन चारों बच्चों को आप लोग इस कदर तयारी करिये जैसे कि ये लोग कर रहे हैं इनकी तयारी बहुत अच्छी है और एक्जाम आने तक ये लोग इतना अच्छा कर जाएंगे कि आप लोग ये कहेंगे कि हांस इन लोगों के तयारी काफी अच्छी है तो आप लोग इनी की तरह जो है वो तैयारी करिए तभी आप लोग जो है वो selection तक पहुँच पाओगे तो चलिए आज का test जो है वो start करते हैं देखेंगे last में कि कौन जो है वो अपना 100% देता है इसके अलबा geography आपकी complete हो ही चुकी है geography का जो आपका unit test है उसकी सूचना आपको मिली चुकी है उसके तयारी जो है वो भी आप करते रहिए बीच में छोड़ना नहीं है किसी भी चीज को चीक है चलिए start करते हैं question number one ध्यान से पढ़िए question को और उसके option को सरीर रचना पर आधारित व्यक्तित्व के प्रकार किसने बताए option है क्रेचमर वर्स शेल्डन ने हिप्पोकेट्स ने जुंग ने या आडलर ने तो फटापट से सोचिए इसका answer तो आपने लगाया इसका सही आंसर, इसका सही आंसर क्या है, सद्री रचना पर आधारित व्यक्तित्व के प्रकार बताए हैं, क्रैचमर ने भी और शेल्डन ने भी, ठीक है, तो इन दोनों ने कौन-कौन से प्रकार बताए हैं, जिसमें क्रैचमर ने तो व्यक्तित्व के त लंबाकार बताए जिन्होंने उनके दूसरे नाम भी दिये एंडोमॉर्फिक, मीजोमॉर्फिक और एक्टोमॉर्फिक ठीक है तो ऐसे आपको याद रखने थे चलिए next देखिए question 2 व्यक्तित्व व्यक्ति में उन शारिरिक अवस्थाओं का गतिशील शंगठन है जो उसके पर्यावरन के साथ उनका अध्वितिय समानजस से निर्धारित करता है तो यह कथन किसका है option देखिए फटाफट से बिग वहंट का, ओलपोर्ट का, ड्रैवर का या मन का तो यह definition जो है वो किसकी है कि व्यक्तित्व व्यक्ति में उन मनोदेहिक अवस्थाओं का गतिशील स तो उसके पर्यावरन के साथ उसका अध्वितिय समानजस से निर्धारित करता है तो पर्सनलिटी के बारे में बहुत ही important definition जो है वो किसने दी है तो answer आपने लगाया फटा-फट से अब देखिए इसका सही उत्तर आप लोगों ने याद किया है तो इसका answer जो है वो आपने लगा ही लिया है answer है all पर्ट ने ठीक है next देखिए question number 3 एक संगटित व्यक्तित्व में जो विशेषता नहीं पाई जाती है वह है सामाजिकता गतिशीलता संकल्प शक्ति या जगड़ना तो एक संगटित व्यक्तित्व इनमें से कौन सी विशेषता उसमें नहीं पाई जा जाएगी क्या गतिशीलता पाई जाएगी संकल्प सक्ति पाई जाएगी या जगड़ना पाया जाएगा तो इसमें तो टाइम ही नहीं लगेगा क्योंकि एक ही गलत बता रहा है option और वो है जगड़ना जो की संगटित व्यक्तित्व में नहीं आएगा नेक्स्ट है निम्न में से कौन सी व्यक्तित्व मापन प्रक्षेपी विदियां हैं चलिए तो इसका option देखिए फटाफट से रोडशा श्याही धब्बा परिक्षण जिसको क्या बोलते हैं IBT प्रासंगिक अंतरबोत परिक्षण यानि TAT और बाल चंपरंत्यन जिसे की CATB कहते हैं या उपरोग तो सभी तो इन में से कौन सी व्यक्तित्व मापन प्रक्षेपी विदियां हैं तो बिल्कुल इसका सही आंसर तो यही है ये तीनों ही व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपी विदियां है ठीक है नेक्स देखिए question 5 व्यक्तित्व को समझन के लिए व्यक्तित्व के शील्ड गुणों का अध्यान किस मनोविज्ञानिक ने किया किसका शील्ड गुणों का कैटल वा ओलपोड का गैरिट ओलपोड या जुंग इन चारों में से किसने व्यक्तित्व के शील्ड गुणों का अध्यान किया है तो सोचिए पटाफट से इसका आंसर तो यहां आंसर जो है वो होगा कैटल और और पॉर्ट ने ठीक है चलिए नेक्स्ट देखिए जिसमें हमें पता है कि जो कैटल थे उन्होंने तो शोला सील गुण बताये थे और और इन्होंने दो बताये थे सामानने और व्यक्तिगत यानि सामानने गुण और विशेश गुण ये बताये थे नेक्स्ट देखिए कुशन 6 उबहे मुखी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं उबहे मुखी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं अंतर्मुखी, बहिर्मुखी, उप्रोग्त दौनों या इन में से कोई नहीं तो सबसे पहले यहां पर उभ्यमुखी व्यक्तित्व यह प्रकार किस ने बताए थे जुंग ने बताए थे ठीक है तो जुंग ने व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए थे अंतर्मुखी, बहि बहिर मुखी होते हैं दोनों होते हैं या अन्य होते हैं इन में से कोई नहीं है तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा जिस व्यक्ति में ये दोनों ही व्यक्तित्व पाये जाते हैं अंतर मुखी भी होता है और बहिर मुखी भी होता है तो वह है उबहे मुखी करना है तो व्यक्तित्व को प्रभावित नहीं करता है क्या वंसानुक्रम प्रभावित करता है व्यक्तित्व को वातावरण करता है देखना करता है या व्ययाम करना तो इन में से कौन सा एक गलत है तो यहां जो आंसर होगा, देखिए, यहां पर आपको A और B, इसमें तो कोई confusion नहीं होगा, क्योंकि व्यक्तित्व को प्रभावित करता है, वंसानुक्रम भी और वातावरन भी अब यह दो option है, इन में से देखिए सही answer, यह होगा देखना, व्यायाम जो है, वह भी personality को प्रभावित करती है, लेकिन देखना जो है, इसमें नहीं आएगा, ठीक है next है question 8, fried ने सबसे अधिक बल किस प्रवती पर दिया, काम प्रवती, रचना प्रवती, संचय प्रवती या समुह प्रवती, fried ने सबसे पहले सबसे अधिक बल किस प्रवती पर दिया answer जो है, वो सबी ने लगाया, और सब जानते हैं, कि answer है, काम प्रवती question 9 है, व्यक्तित्व, एवं व्यक्तिकत बिभिंताओं को प्रभावित करने वाले तत्व हैं, वनसानुक्रम, वातावरन, उप्रोक्त दोनों या इन में से कोई नहीं तो ये बिल्कुल last question जो हमने की किया था, उसे मिलता जुलता है, और इसका सभी आंसर सही देंगे, किसी का भी ये गलत नहीं होगा, क्योंकि सभी बच्चे जानते हैं, कि व्यक्तित्व हो या व्यक्तिकत बिभिंताओं हो, इनको प्रभावित करने वाले दो तत्व, महतव पून है, वन्सानुक्रम और वातवरन, उप्रोप तो दोनों options ही जो है वो right है, next देखिए, बहिर मुखी बालक की विसेश्था नहीं है, ऐसे ही कुशन आपको एक्जाम में मिलते हैं, बहिर मुखी बालक की विसेश्था नहीं है, चिंतागरस होता है, वो अक्रामक होता ह बहिर मुखी बालक की इनमें से कौन सी विसेश्था है, नहीं है, तो बिल्कुल इसका जो सही उत्तर हो रहेगा, वो रहेगा आक्रामक, ठीक है, बहिर मुखी बालक की विसेश्था होगी, चिंतागरस्थ भी होता है, उसमें कारे करने की द्रण इच्छा भी रहती है, वो अपनी भावनाओं को बाहर निकालता है, शांत भी होता है, और कभी-कभी आश्यावादी भी होता है, लेकिन आक्रामक जो है वो नहीं होता है, अक्रामक विवहार जो है वो अंतर मुखी बालक का देखा गया है, क्योंकि वो अपनी भावनाओं को प्रकड ही नहीं करता है, इसी वज़े से वो अपराद करता है, व्यक्तित्व मापन के लिए व्यक्ति की संपून सूचनाय प्राप्त करने की विधी है, अवलोकन विध विधी, निर्धारन विधी, साक्षातकार विधी या व्यक्ति इतिहास विधी, यहाँ पर देखिए, कीवर्ड क्या है, कि व्यक्ति की संपून सूचनाय प्राप्त करनी है हमें, किसके लिए, व्यक्तित्व के मापन के लिए, अब हमें कौन सी विधी अपनानी चाहिए, तो यहान जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा विल्कुल यही आंसर सही है कि अगर व्यक्ति की सम्पून सुछनाय प्राप्त करनी है तो उसके लिए व्यक्ति इतिहास विदी केस स्टडी जो है वो को सही रहती है व्यक्तिद्व सब्द का अंग्रेजी रूपांत्रण personality शब्द किस भासा के सब्द से बना है लेतिन भासा के अंग्रेजी भासा के हिंदी भासा के या इनमें से कोई नहीं तो यहां पर तो बिल्कुल टाइम वेज नहीं होता है किसी का भी ओफटापट से आंसर आते हैं और इसका सही आंसर जो है वो बिल्कुल यही है लेटिन भासा संगटित व्यक्तित्व कहते हैं जिसमें निमलकित पक्षों का विकास हुआ हो सामाजिक पक्ष मानसिक पक्ष समवेगात्मक पक्ष या उपरोक्त सभी तो एक संगटित व्यक्तित्व जो है वो किसे कहा जाएगा क्या केवल सामाजिक पक्ष वाले व्यक्ति को जिसमें सामा आजिकता का विकास हुआ हो या मानसिकता का विकास हुआ हो सम्वे गात्मक या उप्रोप्त तीनों ही तो आंसर इसका सही रहेगा जिसमें तीनों पक्ष्य विद्धमान होंगे वही संगटित व्यक्तित्व कहलाएगा पर्सनेलिटी सब्द जो हमने अभी देखा था लेटिन भासा से लिया गया है इस सब्द की व्यूत्पत्ती जो है वो ग्रीक लेटिन या यूनानी भासा के किस सब्द से हुई है अब यहां शब्द पूछ लिया गया है पर्सनल से परसैनी से परसोना से या पसोनी से तो पर बिल्कुल इसी तरीके की प्रश्ण आपको एक्जाम में देखने को मिलेंगे चीक है कुछ भी अलग नहीं होता है टॉपिक वही रहते हैं उन्हीं टॉपिक से उठकर कुश्ण पूछे जाते हैं अगर टॉपिक क्लियर है बिल्कुल तो कुश्ण कैसा भी आजाए आंसर होगा परसोना संगटित व्यक्तित्व की विसेश्ता नहीं है गतिशीलता, आसमाजिकता, समायोजन शक्ती या संतोस, उच्च आकरंक्षा वा उद्देश्य पूर्ता तो यहाँ पूछा क्या है, संगटित व्यक्तित्व की विसेश्ता नहीं है तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा तो यहाँ पर संगटित व्यक्तित्व की विसेश्ता नहीं है, यह पूछा गया ठीक है, तो असमाजिकता जो है, वो इसकी विसेश्ता नहीं है नेक्स्ट देखिए question 17, वह सक्ति जिसके द्वारा व्यक्ति अपने बारी में जानता है, दूसरे व्यक्ति उसके बारे में क्या सोचते हैं, इस शक्ति का क्या नाम है, गतिशीलता, संकल्प सक्ति, समायोजन सक्ति या आत्मचेतना, तो अम इन चारों में से आप ये कि जिसके द्वारा व्यक्ति स्वैम के बारे में जानता है, और दूसरे व्यक्ति उसके बारे में क्या सोचते हैं, तो इस शक्ति का क्या नाम है, तो ये कौन सी शक्ति है, जिसमें व्यक्ति खुद के बारे में जानता है, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा, गतिशीलता दे संकल्प शक्ति यहां कोई संकल्प नहीं लिया जा रहा है समायोजन सक्ति एड्जेस्ट्मेंट तो नहीं बठाया जा रहा है आंसर क्या होगा डी ऑप्शन आत्म चेतन आत्म चेतना जब आपको चार ऑप्शन जो हैं वह समझ में ना आए तो आप एक-एक करके क्या करिए उ अभी के साथ मिलकर चलने वाला, समस्याओं को पारसपरिक रूप से समझने वाला, एकांत में विश्वास रखने वाला, या स्वैम को यधार्त के अनकूल ढालने वाला। फटाफट से सोचे इसका सही आंसर कि अंतरमुखी बालक जो है वो कैसा होगा। तो इसका राइट आंसर जो है, वो देखिए, इसका राइट आंसर है कि एकांत में विश्वास रखने वाला, अंतरमुखी वो स्वैम में ही बातने करने में, स्वैम को जानने में, और वो किसी भी तरीके से दूसरों के सामने अपने आपको प्रेजन करने में बिलकुल भी र नहीं रखता है तो एकांत में विश्वास रखने वाला होता है और ये जो बाकी option है कि सभी के साथ मिलकर चलने वाला, समस्याओं को पारसपरिक रूप से समझने वाला, स्वयम को यथार्थ की अनपूर ढालने वाला, ये सभी बहिर मुखी बालक की विशेशनाई होती हैं। व्यक्तित्व मापन की वो कौन सी विधी जिसमें व्यक्ती का मुल्यांकन उसके संपर्क में रहने वाले लोगों से करवाया जाता है। तो सोचिए फटावर्सिस का क्या आंसरों रहने वाला है अब देखिए व्यक्ति का मुल्यांकन उसके संपर्क में रहने वाले लोगों से करवाया जा रहा है तो यहां प्रश्नावली विधी ये तो नहीं होगी कोई भी प्रश्ने नहीं पूछे जा रहे हैं तो साक्षातकारविधी जो कि किसी उद्देश्य को लेकर की जाती है ये भी नहीं है ठीक है अब देखिए मापदन परिक्षण विधी और परिशूची इन दोनों में से क्या होगा तो परिशूची जो है ये भी नहीं हो रहा है इस लाइन की अंतरगत आंसर होगा मापदन परिक्षन बिधी ठीक है जिसमें विक्ति का मुल्यांकन उसके संपर्ख में रहने वाले लोगों से करवाया जाता है वह वारतालाप जो की उद्देश्य पूर्ण है क्या कहलाती है साक्षातकार, वाद विवाद, विचार विमर्ष या इनमें से कोई नहीं तो ऐसी वारतालाप जो की किसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए की जा रही है उद्देश्य है उसका तो वाद विवाद, यहां तो हमें कोई उद्देश्य नजर नहीं आता नहीं विचार विमर्ष में नजर आ रहा है तो एक ही है इसका जही आंसर जो सभी का है राइट और वो क्या है साक्षातकार इंटर्व्यू ठीक है अत्यदिक वाचाल प्रसन्चित रहने वाले तथा सामाजिक प्रवती के धनी व्यक्ति का व्यक्तित्व होता है अब हम इसका बुर्कुल भी नहीं गलत करेंगे सब बच्चे सही करेंगे इसका कि जादा से जादा बोलता हो खुश रहने वाला हो सामाजिक प्रवती के धनी व्यक्ति का व्यक्तित्व हो उसका यहाँ पर धनी का मतलब यह नहीं है उसका कि उसके पास पैसा वग्यरा बहुत जादा हो यहाँ है कि सामाजिक प्रवती के धनी व्यक्ति का व्यक्तित्व हो तो वो कहलाएगा बहिर मुखी व्यक्तित्व वाला अचेतन मन का अध्यन किया जाता है मनों विशलेशण विधियों द्वारा, अवलोकन विधी द्वारा, चाक्षत कार द्वारा या आत्मकथा द्वारा अचेतन मन का अध्यन जो है वो किया जाता है किसके द्वारा किया जाता है अचेतन मन का अचेतन मन क्या होता है ये मन का वो भाग होता है जो व्यक्ति का ध्यान विसेवस्तू पर केंद्रित करता है और व्यक्ति को बहारी वातावरण में विचरण करवाता है तो यहां व्यक्ति जो है वो सपनों में रहता है तो इसका अध्यन जो है हम जानते हैं सबी कि मनों विचलेशन विधियों जहां फ्राइड ने मन की तीन अवस्थाएं बताई हैं, कौन-कौन सी चेतन, अर्दचेतन और अचेतन. नेक्स्ट देखिए, कोशन 23, निम्न में से जो व्यक्तित्व परिक्षण की विधी नहीं है, वो है निरिक्षण विधी, ब्रह्मन विधी, शारिडिक परिक्षण विधी और जाक्षातकार विधी, तो व्यक्तित्व परिक्षण की विधी इनमें से कौन सी नहीं है? तो यहां जो आंसर रहेगा तो देखिए option B ब्रहमण जो है वो किसी भी प्रकार की व्यक्तित्व परिक्षन की विधी नहीं है इसके अलावा निरिक्षन विधी, सारेरिक परिक्षन विधी, साक्षातकार विधी ये सबी क्या हैं वेक्तित परिक्षन की विधियां हैं यह करो यह ना करो यह कौन कहता है इड, इगो या सूपर इगो तो इन तीनों में से कौन यह कहता है कि यह करो और यह ना करो तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा सूपर इगो ठीक है सबसे पहले जो इड है इड क्या होता है यह हमेशा व्यक्ति को नकारात्मक प्रवति की ओर ले जाता है स्वार्थ की भावना जो है वो इसके अंदर होती है यह कहता है कि हमेशा व्यक्ति को वही कार्रे करना चाहिए जो उसके लिए कि इच्छाओं की पूर्ती करता हो ठीक है तो यह किसी भी परिस्तिति को नहीं देखता है कि चाहे गलत ही परिस्तिति क्यों नहीं हो स्वार्त की जो पूर्ती है वो इसमें होनी चाहिए और सूपर एगो कहता है कि यह कारे करना चाहिए और यह नहीं युग या जुंग ने व्यक्तित्व के कौन से प्रकार बताए हैं। कौमल, आशा में, खिन्न या अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभ्यमुखी। तो मैंने स्टार्टिंग में ही इस कुश्चन को आप लोगों को बता ही दिया था कि जुंग ने व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए। कौन-कौन से अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभ्यमुखी। तो आज हमने 25 कुश्चन किये हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम व्यक्तित्व और व्यक्तित्व की बिविन्ताओं। इसी से संब्दित 25 कुश्चन और करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ यदि जो बच्चे यहां पर 25 में से 25 नंबर या 24 नंबर नहीं ला पाए हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छे से तयारी करके आईएगा। हम 25 कुश्चन और करेंगे जिससे की सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थेंक यूू। करेंगे जिससे की सारे एंगे। झाल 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 झाल